समाज दल में उपर से से इसार लूप समाक शेत्र के दाउं दाउं से आएवे समानित मुझरू माताव बहनों, नोजवाद दोस्तों, पत्रकार उन्ठायकर मात्यों, और इस प्रिशिंप दाउं देख्यों इगल भोड़ी चदीर कुर्जों आप बहुत देर से बैठे हैं, मैं बाताओं से घास्तों से कुणगा आप बैज जाहिए, मैं फिर लपा नहीं बोलना चाहूना, मुझे इस बात का हैसास है, कि आप समीरे सस्मधी से बैठे हुए हैं, और मौत लपा समय हो गया, इसलिए मुझे कि ज्यादा लंबी पोड़ी आप नहीं कहनी है, आज मुझे ये कहने किसलिये भी आउ सकता नहीं है, कि आप कोई बार से नहीं आए, इस सबा में जितने भी लोग बैठे हैं, उस सारे हिसार लोग से बाप शेत्र के मतुदाता बैठे, इसे इक रान पर कल भी एक सबा हुई थे, इसमें रोज तक पूर आए हुए थे, परसों भी एक सबा थे, इसमें राजिस्तान और सम्जाब के रोज आए थे, हम भी लिकठी करने में यकीन नहीं रखते हैं, हम लोगों को राजनी तिक तोंपर जादरूप करने में यकीन रखते हैं, और हुझे ये कहने में बड़ा गरब और फटर म पूरी तरह से राजनी तिक तोंपर जादरूप हो गए हैं, और आपकी जादरूपता गलाब अब समूत्रे राज्त को मिलने जा रहा है, क्योंकि आज इस देश का हर नागरी मोजुदा कुशासन से परेशान है, और उनकी परेशानी को जूर करने के लिए तेरा तारिक को आपने एक एम भूमिका निभानी है, जि मेरे कहने किया सकता नहीं, मुझे इस खित्र के एक एक गाउं में एक एक बत्ताता से मिलने का उसर मिला है, मेरी और आपकी आज की पैचान नहीं है, हम लंबे समय से एक कुश्रे के साथ चुड़े हुए हैं, मुझे इस बात का ब आज का दिन एक बहुत उप्ट उप्ट दिल है, आज मेरी शिपानमी की जी का पवित्र जनम दिवस है, मेरी शिपानमी की जी ने इस देश में भगवान राम के बत्यों को ना सिर्फ शिक्षित के चुनाने का काम किया, बलके रामायन भी उनके मुझ से लिखी गई थे, उ इस प्रदेश में कुछ ऐसे चेरे भी उबर करके आ रहे हैं, जो जात्पा, धर्म और मजब के नाम पर उन्हें इस देश के लोगों को बाट करके अपनी राजनी की क्रोटियां सेकने में यखीर रखती है, हर्याना प्रदेश की जागरुप जंता उसके वैकाओं में आने इसने किस नारी के उदर से पैदा होना है, दोस्तों किसी मा के पेट से पैदा होना इनसान की जाती नहीं मानी गई है, अगर किसी मा के पेट से पैदा होना इनसान की जाती मानली गई होते हैं, तो भगवान राम का जनम राजपूत के घर में हुआ था, क्या उस जिरफ रा करते हैं क्या उन्हों ने भगवान रानदों को शिखश्या उर्दिक्षश में द्टेक encryट हसे गुरु रिधास का जनम नंदेरी fazendo сожалению ये अज़े विश्व पसिज्वां सही रिज़़ स्क्राशन महुब.. और उनके दिखाएवे रस्ते पर तल करके मानव समाज ने अपना कल्यान किया था। गांदी जी का जलम पणिये के घर में हुआ था। लाखों योगों ने अपनी जवानी के बहु मुले दिन अंग्रेश की संगों तारिश देश की पोटरियों में नहीं बिताये थे। राश्ति पिता महत्मा गांदी समुचे राश्ति के राश्ति पिता थे। किसी जासी मिशे इसके निता नहीं थे। ज़्यादा से ज़्यादा अम्मान के तलें तो आज इस देश में किवल दो जातिया हैं। कमेरे की है और एक लुटेरे की हैं। हम सब कमेरे वरक के लूब हैं। कमेरे की तरिभाज़ता बड़ी रखाफ है। जो अपने हाथ से मैनद करके अपनी आजीज का चलाते हैं। कमेरे कहलाते हैं। और जो सरकारों की मिली भगत से एर कंडिशन कोच्चियों में बैट करके ठगी ठोरी करके देश की दोलत को लूटने का काम करते हैं वो लुटेरे कहलाते हैं जंग आजादी की लडाई में जब हम छोटे छोटे बच्चे हुआ करते थे हम नारे सुना करते थे कि इस देश से विदेशी हुपनाद जाएगा हमारी अपनी सरकार बनेगे पिर कमाने वाला खाएगा और लूटने वाला जाएगा जो स्वपन हमने समझोए थे वो स्वपन हमारे साकार नहीं होपाए हमारे भुदरगों पुर्फाओं की कुर्बानियों की वज़े से उनके बलिदानों की वज़े से उनके संगर्श की वज़े से वो गोरा अंग्रेज तो इस देश से तला गया लेकिन उसकी जगह पर काड़े अंग्रेजों ने आज इस देश को पूरन रूप से बरबाद कर दिया चाहे वो किसान है जिसके आज सबसे ज़्यादा देनी हालत है ना उसे पानी मिलता है ना बिजली मिलती है खाद के दान निरंतर बच्टे जा रहे हैं अफसोस के साथ कहना पड़ता है जहां किसान को खाद पे सबसे लिए मिला करती थे आज हर्यादा परदेश की सरकार स्वंगों पैसा ठारी है फैक्टियों से साथ सो सत्तर रुपे के इसाथ से खाद करी दी जाती है और किसान को नो सो दस रुपे के इसाथ से दी जाती है 144 रुपे सर्टार कमिशन खार ही ये बीच में ये हालत आज इस परदेश की है अभी मुझसे पूरो बक्ताओं ने बताया कहां तो गरीबी की आव लेकर के गरीब लोगों को सुविला प्रदान करने के लिए पिले और गुलाबी काँध बनाने की घोषनां की जाती है गरीब की गरीबी को और लोगों के सामने ये दिखाने के लिए ज nimmt गरीब की हमदर्ध है 180 अस्ति रुपया रोजाना मन्रेगा के नाम से गरीब मजूर को मजूरी दी जाती है उसे करीब मान करके 100 सी रुपया दिया जाता है और दूसरी तरफ कानून बनाया जाता है कि जो 26 रुपय कमाता है वो पूंजी पती कहलाएगा उसे और किसी परकार किशु विला नहीं मिलेगी तो इसे साथ जाईर है कि वो पीडे और गुलाबी कार्ड काटना चाते हैं आज चोजरी ने विलाज की बनाई हुई पैंशन जो मुडे बुदरगों को हर महिने की साथ तारीक से पहले पहले मिल जाती थी आज ना उन्हें पैंशन मिलती है बलके त्यार दिन पहले हरियाना परकार की तरफ से एक नया रेजुलेशन पास किया गया है एक नया कानूर बनाया गया है सवाद कल्यान विवाद की तरफ से एक नया स्टर्कूलर जारी किया गया है ये बरदावस्टा फैंशन उसकी मुकर की जाएगी जो फूड़ा अपना एक सर्टिफिकेट इस बात का देगा कि मेरी आमदन 15,000 रुपे से सालाना कम है ये कमीशन इस परकार के कानून बढ़ाना उन फूड़ों को अप्मानित करने का काम है बुड़े बुदर्गों के बस की बात नहीं है कि वो सर्टिफिकेट जुटाते फिरें इससे साफ जाहिर है कि सरकार उनकी पैंशन काटना चाती है ये अमदन आपसे एक निवेदन करने आया हूँ कि तेरा तारीक को वोट के मादयम से जो वर्दा वस्ता पैंशन काटना चाते है जो पीरे और गुलाबी कार्ड काटना चाते है एनक का बटन दबा करके उनको काटने का काम करना ताकि सदा के लिए आपका रस्ता साथ हो जाए आज आपको एक अउसर मेरा है उस अउसर को मत कूच जाना पिर श्विराज चोहान ने 17 मर्टबा मुहमद गोरी को छोड़ने का काम किया था और 18 मर्टबा सर्गी ठोरी से मुहमद गोरी ने पिर श्विराज चोहान को गिरफ्तार कर लिया उसे जेर में डाल दिया उनकी दोनों आखे फोड़ दे और उनके गले में 18 तबे डाल दिये और फिर उनकी जो कभी से जंद्रवर्दाई उनको कहा के आप कहा करते थे कि आवाज पर अगर तेरा राजा तीर मार देगा तो मैं उसे बरी कर दूँगा अनका उसे मुद की सजा दी जाएगी तब जंद्रवर्दाई ने जीत गाकर के पिर श्विराज चोहान को आगा किया था चार बाज चोबीस गज अंगोल अस्ट परमान ता उपर सुल्टान है मत चूपे चोहान फिर श्विराज ने उनके दिखाएवे रस्ते पर चल कर उस सुल्टान के सीने में तीर मारा उसको मनना इखा उसको भी मार दिया था इसलिए आपको अब एक अउसर मिला है आप उस अंसर को चूप मत जाना अपना एक एक मत एनके बटन के लागे का निशान दबा करके एस परकार के लोगों को सबत दिखाने का काम करना हम परकुसान के जुड़े और परकिसान को जब टोर मिल जाता था तो उसकी वह गत बनाया कर्षे थे आप को संक्त है आपको कई फोर पर हिक जानके है इनकी ऐसे गत बना दो कि आंदा दुणाव लरने का नाब ना दे हृती है आप पारे तूप गूजवाने मत्दाता हैं, आप से एकी निवेदर करूगा, अपने अपने घरों में जाकर से एक इस मत्दाता से सप्परत नाफिस करें, यह वो माताएं बहने गोड डालने के लिए जाएं, मेरा उन्से नुरोध है, अरी सुनी ओड करके जाएं, मैं उन मत्दाता हूं के पास हों के कहना चाहूंगा, अपनी पैतात काइब रखने के लिए, हरी पगली बाद रहें, हरी बुन्याद पहलें, यह हरा कमीन पहल करके जाएं, साथे आपकी एक अलग से पैतात रहतें, मुझे यकीन इस्वास्वर परूसा है, कि आपको इस देश की कुरानी परंप्रा को पर्चनार रखेगे, आज सन्योग से बावु जैपरकार स्मारायन का भी जनम्तिवत है, जिनोंने 30 साल तक इस कांगर्स के जुचेरों ने देश को जूचने का जब काम किया था, तो 1977 में बावु जैपरकार स्मारायन ने एक नही लेर सापिते थे, जिन्ते दिखाएवे रखे पक्रणते के इस देश के लोगों ने कांगर्स के कुशासक कांद किया था, और जन्ता पार्ची की सरकार का कशन किया था, इसे पढ़्णार से स्वर्गिये ज्वाद्री बेविलाल्जी ने 1915 में एक नई जाकरती पहला करने का काम किया, सभी विफक्ष के लोगों को इस दाख करके कांगर्स का रखाब करने का काम किया, आज कुने आपको इस दो मिल रहा है, मैं आपसे विनम पर निवेदत करने आया हूँ, जिस देश को पहले हैं, अलियास एक टोटाला की पक्ष में अपनी जाज दे करके कांगर्स का प्राइश क करें, मैं आपको वाहिदा देखर के जा रहा हूँ, कि स्वादी देविलाजी ने एक सिर्णा दिया था, जे वोट के मतलाता की इस चाओं के अनुषार, अगर कोई परसीनिवी उसके काम ना करे, तो फिर्दंता कोई अधिकार दिया जाए, कि उस परसीनिवी को वापस मुझे खुशी है, कि स्वादी देविलाजी के भी खायवे रस्ते पर, आज हर मतलाता ने अमल करना शुरू किया, राज नेताओं ने उनकी बात को मार दिया, और अन्दा हजारे ने भी राइसु रीकाल की बात को मारने का ठेंगिया है, मैं वहीं समा में आपको वाहिजा करेंगी, हमारा मन्चा सत्ता का सुप वोगजा नहीं है, हमारा मन्चा देश के लोगों को स्वच्छ और शुदड प्रशासन वहिया करना है, हम सत्ता के भूबते लोग नहीं है, अगर हम सत्ता के भूबते लोग होते, तो 1999 से में आपके सयोग और समद्दर से, चौदरी विलाल नी स्थरम सम्मत्री से इस देश के परदान मंत्री चुले गए थे, वो भी पांच वरुस्तक परदान मंत्री के पंपोश्रों भी कर सकते थे, लेकिन बाद के धहित दहीं से औरी जे विलाल ने रगु पुलरीत सदात जली आई, प्राण जाय परबतर न जाय परदान मंत्री का पंपोश्रों भी कर सकते थे, लारों वर्ष पुराइन उस परंप्रा को भरकरा रखा था, इसलिए दोस्तों माँ आप से एक दिवेदर करने आया हो, आप सारी मत्दाता यहां आय हुए हैं, एक-एक बोट को तरा देना, एक बोट की विनापोर होईदा रह जाय चुनाल हमेशा वो पार्टी जीती है, जिसके कारिये करता मैनती और लगर्शील हो, तेरा तारीक को शाम को, घरी में पास सद्रे में दो मिनक चल समय भाकी हो, मेरी पार्टी के कारिये करताओं के काले के उपर 80-85 साल के पाइस बुरिया की चार पाई हो, दोर तेवे पोलि चुनाल नहीं हारा करती है, अगर इस परकार से आप ने एक एक वोट पोल करा दिया, तो साथियो 17 तारीक को जब चुनाल परिणाम भूर्शित होंगे, और आप रेडियो पर सुनेंगे, टेरिविलर्स पे देख रहेंगे, कि इस आज लोग सभा के उप्चणाव में, इं परकार की खुजी भरेक्षन इंसान के जीवन में कभी कवार आया करते हैं, और जो ऐसे क्षणों से उचूद गयता है, उझे पर आजीवन पस्दाना पड़ता है, इसलिए आपको पस्दाना ना पड़े, एक एक वोट पोल करा देना, यह आपकी जुम्हारी है, आप हर ल सिहां से भी अगर कर देखं़ सलेंगे, एक एक जाये वो पत्यासियों को देखें.